हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं चैनल तो आज फ्रेंड मैं आपको बताने वाली हूं जीमी कंद जिसे अलिफेंट फूट भी बोलते हैं और ओल भी गहा जाता है बहुत जगह पे इसकी आज मैं आपको चटनी बनाना बताऊंगी और इसे आप कितने दिनों तक आडाम से रख के खा सकते हैं आज मैं वह भी बताऊंगी आपको तो यहां मैंने जीमी कंद को लिया है ओल को जिसे सुरन भी बोलते हैं इसे मैंने लिया है मैं हाफ को ही बनाने वाली हूं तो यह 250 ग्राम है और इस ओल के हमें छिलके उतारने है और कट करके हमें इसे बॉल करने हैं तो मै लेकिन अंदर में भी कुछ ब्लैक ब्लैक जैसे उसी के पार्ट रहते हैं तो इसे आप बॉल होने के बाद आप निकाल लीजे बहुत ज्यादा कच्छे में नहीं निकल पाता है और इसे मैंने दो से तीन विजल्स मैंने लगाई थी और ज्यादा विजल्स आप मत लगाईए तो बहुत ही पानी में ही यह मिक्स हो जाएगी इसलिए इतना ही बॉल करना है कि बॉल होकर कि इसकी सारी पीसे बाहर निकल जाए और इसके बाद यह थंडे होने के बाद आपको इसे ऐसे ही अब चमच या फोक की हिल्फ से आपको इसे दवा करके और इसे अच्छे से मैस क मैं अदर होता है. मतलब रहा सो आतों से चंदक लेँटिये और हारि मीर्ष और लैशुन, बारी मिर्ष है और ने लेख ह्या है मैं च्रहन ऐर कहरी मिर्ष है, दल्सम्तम अदर यह च्चनी कैसे दल्स में ₹ Mastra Doil, सर्शों का तेल, 5 चमच मैंने लिया है, और इसमें मैंने 2 पिंच मैंने हिंग डाल करके, गरम किया है, मतलब सर्शों के तेल को पहले आप अच्छे से गरम कर लिजे, और दो चुट की हिंग डाल करके, इससे ठंडा कर लिजे, रूम टम्परेचर पर इससे आपको ला तो निम्बू जो है यह बहुत ही lemon juice इसमें डालना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि जो शुरन ओल जो होते हैं वो गले को काटते हैं तो इस वज़े से आपको निम्बू की quantity यहां पर बढ़ा देनी होती है और यहां पर हम कुछ मसाले लेने वाले हैं जिसमें हल्दी और लालमिश पॉडर ही हमें चाहिए बाकी हमें कुछ नहीं चाहिए और अजमाइन थोरी सी चाहिए होगी तो हमने चटनी के सारे जो भी समगरी हैं वो हमने रेडी कर लिये हैं ओल को हमने मैस कर लिया है अब मैं यहां पर क्या करूंगी पहले इसमें हलदी डालूंगी तो मैंने यहां पर छोटे की मैंने इसमें डिली टर्मरीक जो रोती है और यह बहुत ही टेस्ट को भी मरा देता है क्लर भी अच्छा कर ता है यहां पर मैंने दो चम्मच लालमिश पॉर्डर डाली है इसमें मैंने कस्मीरी लालमिश मीक्स किया हुआ है जिससे कि इसके कलर बग काफी अच्छे चटनी के कलर जो है न वह मतलब काले नहीं पड़ेंगे और हल्दी डालने का भी परपस वही होता है और यहां पर मैं सॉल्ट डाल रही हू नमक जो है वह आपको अपने स्वाद के अनुशारी डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग तो यहां मैं चार चम्मच भरके नमक डाले हैं बाद में आप टेस्ट करके देख लीजिए जब चटनी बनने के बाद अगर आपको नमक कम लगे तो थोरी बहुत आप एक्षा डाल कर सकते हैं, लीजिए शुरुवात में कमी डालिएगा ज्यादा चटनी में नमक लक होगी तो बाद में आप उसे कम नहीं कर शकते हैं लेकिन कम होगी तो आप उसे बाद में बढ़ा सकते हैं तो अब इस मसालो को तो अच्छे से हम यहाँ पे juice अड़ कर देंगे, इसके अंदर डाल देंगे, तो क्योंकि शुरन कोई-कोई शुरन old जो होते हैं वो गले को काटते हैं, तो बच्चे अगर खाले तो थोई problem हो जाती है, इसलिए आप यहाँ पे निम्बू अच्छे से डालिए, क्योंकि अग लेकिन दो दिन के बाद इसके टेस्ट काफी अच्छे और बढ़ जाते हैं, बहुत अच्छे हो जाते हैं टेस्ट इसके, मतलब खटापन इसमें बहुत बढ़ जाता है, टेस्ट बढ़ जाता है, जो मशाले आड़ करते हैं उसके, लेकिन ऐसे जिस तरीके से मैं बता रही मिक्स करेंगे और मैं जिस तरीके से आपको यह चटनी बनाना बता रही हूं यह बिल्कुल भी बाद में जाकर इसके रंग जैसे होते हैं जैसे ऐसे ओल की चटनी पुरानी पढ़ती है ना शुरन की तो उसके कलर काफी मतलब डल हो जाते हैं तो और किसी भी खाने के जब कलर और लाल मिश पाउडर यह इसके कलर को बनाए रखेगा शाथ में हमने निम्बू के रस्पी डाले हैं वह भी और उसके बाद और क्या मैं डालने वाली हूं वह भी आप देखते जाहिए अब यहां पर हमने जो बारी कटे हुए हरी मिर्च लैशन और अधरक हमने ली थी उ जिंजर मैंने एक इंच के लिए उसे पतले पतले स्लाइस कर लिए थे आप चाहे तो कद्दू कस कर लीजिए अब यहां पर जो हमने ओल लिया था यहां पर मैंने चार बड़े चमच मैंने ओल गरूं किया था और इसमें ओल की जो क्वांटिटी है थोड़ी अच्छी होनी चाहिए क्योंकि यही आपको अगर बाहर चटनी को रखके खाते हैं तो तो पंद्रे दिन तक आप आराम से खा सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगी बरस रखने का जो तरीका है मैं आपको बताऊंगी और फ्रीज में रख करके तो आप 2-3 महीने खा सकते हैं यहां प पच्छने में भी आशानी होती है खाने के बाद इससे जो गैस वेगरे की लोगों को प्रॉब्लम होती है वो बिल्कुल भी नहीं होती है अगर आप हिंग एड करते हो तो तो इसलिए हिंग बहुत ही फायदेमंद होती है चटनी या चार वेगरे में तो एकदम से इसे डा करके ही डालना है तंग आपको कहच्छा ओएल नहीं डालना है कि बाडल से या पैकेट्स निकाला और एड कर दिया यह कभी भी मत किसी किसीवी चटनी आ चार के साथ में नहीं की जिएगा अब इसे आपने एक अच्छे से गंटेनर को अच्छे से साफ करके या गर्म पानी सचाव करके सुखा करके इस कंटेनर में आप एक कंटेनर में इसे भरके 2 दिन आप इसे धूब दिखाना है आपको और दूब दिखाने कबाद hypothesis की चत्नी की जो स्वादय कापी बढ़ जाते हैं उशके ऑद अगर आपको इसे स्टोर करना है तो आप अच्छे साफ कंटेनर में इसे भढ़के फ्रीज में रखे और जब खाना हो तो थोरी दिर पहले आप किसी भी बाउल में जितनी ज़रुत हो उतनी निकाल के बाहर रख लीजे बाकी को फिर लगे हाथ आप फ्रीज में रख दीजे तो दो तो आप तो सब्रीज में चटनी जल्दी खराब नहीं होती है तो बाहर रखना हो तो ऐसे कांच के बाउल में रखे घ्रक और धक के दो दिन धूबती खाने के बाद आप इसे किचें की किसी भी लागांद प्लेस पे आप इसे रख दीजिए और दस से पंदर दिन आराम से आप इस चटनी को खा सकते हैं बसरते की से आप गीले हाथों से ना छुए और ना ही गीले चम्मच इसमें आप लगाएं तो 10-15 दिन बहार रखके भी खा सकते हैं और ये चटनी बहुत ही मज़्यदार होती है ये पराठे या रोटी के साथ में बहुत ही अच्छे से जाती है ये लोग बहुत पसंद से खाते हैं तो फ्रेंड आप भी मनाईए खाईए और अपने एक्स्पिरेंस हमारे शाह सेयर कीजिए और मेरे वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और पहली का विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके वेल का आइकन को जरूर से क्लिक कर दीजिए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन की इसी तरीके की और भी रेस्पी को देखने के लिए मेरे चैनल पर विजिट कीजिए चैनल पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल का आइकन को क्लिक कर दीजिए